Hello everyone, welcome to Global Online, this is Ankitah Sot, So, Madhya Pradesh State Eligibility Test 2023 examination, जो की 27 August को होने वाला है, इस examination के Admit Cards official website पर जारी हो चुके हैं, So, इस वीडियो में कुछ simple steps में आपको बताऊंगी, आप चाहे तो उनको अपने mobile phone में भी follow करके, अपना Admit Card जलरी से download कर सकते हो, आगे बढ़ने से पहले आपको बता देती हूँ कि exam में अभी बहुत ही कम समय बाकी है, और आपकी अगर paper one की final preparation अभी तक नहीं हुई है, तो इस पर जरूर ध्यान दीजेगा, क्योंकि 75 plus अगर आप इसमें score कर लेते हो, तो आसानी से top 6% में आप आ सकते हो, इसके final revision के लिए full syllabus notes, full syllabus mcqs, जहां पर आपको previous year questions, most repeated and expected questions मिलेंगे, solution के साथ, इसके साथ ही आपको complete test series मिलती है, जिसमें से की as it is questions exam में पूछे जाते हैं, तो जरूर आप इस paper one test series को join कर लीजेगा, इसके लिए आपको सरफ एकी भार फीज देनी है, 999 rupees, PPSC की site पर जाकर देख रहे है, admit cards, वहाँ पर आपको link नहीं मिलेगा, परिशान मत होएगा, यहाँ पर देखो एक link मैंने लिखा हुआ है, description box में भी इसको मैंने add कर रखा है, आप जरूर इस link पर click कीजिए, एक इस तरीके की screen आपके सामने आएगी, जहाँ पर आपको अपना application number एंटर करना है, अपनी date of birth एंटर करनी है, जिसमें पहले आपको अपना day लिखना है, फिर month लिखना है, और उसके बाद year लिखना है, और verification code में जो भी यहाँ पर values दी है, उसका जो result आएगा, उसको यहाँ पर लिखिए, और login पर click कर दीजिए, यहाँ पर कुछ instructions यह भी दी गई है, आपके लिए बहुत जादा जरूरी है, इसमें कहा है, अभिहारतियों के, परिक्षा प्रवेश पत्र के download से संबंदित, किसी भी तकनीकी समझ्या का, निराकरण परिक्षा दिवस के, तीन दिन पूर्व तक ही किया जाएगा, तो अगर आपको लगता है, कि आपके admit का download नहीं हो पा रहे हैं, या फिर कोई और queries आपके mind में हैं, तो जल्दी से, given numbers पर, ये वाला जो number दिया गया है, MPSet authorities का, इस पर contact कीजे, क्योंकि इनोंने कहा है कि, 27 को अगर आपका exam है, तो कम से कम 23-24 तक ही, आपकी queries को देखेंगे, उसके अलावा, बाद में आप अगर कुछ doubt लेकर जाते हो, तो नहीं देखा जाएगा, आपके सामने आजाएगा, जहां के टॉप में इस तरीके से एक एरो बना होता है, उसको आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो, इस वीडियो को देखने के बाद भी, अगर आपकी माइन में कोई doubt है, आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो, अपना अप्लिकेशन नमबर और अपना डेट ओव बर्थ मुझे शेर कर सकते हो, कॉमेंट बॉक्स में, मैं जरूर आप सभी स्टूडेंट्स की हल्प करूंगी, अगर आप हमारे पेट स्टूडेंट्स हो, हमारे वाट्सअप ग्रूप में हो, तो भी आप गिवन नमबर पर कॉंटाक्ट करके, कोई भी जानकारी ले सकते हो, So, thank you so much everyone for watching this video, and I wish you all the very best link, मैंने आपको बता दिया कि description box में है, डारेक्ली क्लिक कीजिए और अपने admit card को डाउनलोड कर दीजिए, So, thank you so much everyone,